मा की रसुई में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे टेस्टी और हेल्दी आवला बर्फी जो खाने में बहुत टेस्टी लगती है और स्वास्ते के लिए तो बहुत हेल्दी है और बच्चे और बड़े सभी को पसन आती है तो आईए बनाना सुरू करते हैं हम आउलों को स्टीम के लिए रख देते हैं मैंने यहाँ पर 500 ग्राम यानि हाफ केजी आउले लिए हैं तो अब मैं इसे स्टीम कर लेती हूँ 10 मिनट 10 मिनट हो गये हैं अब हम चेक कर लेते हैं आउलों को आउले अच्छी से स्टीम हो गये हैं हमारे देखिए इनका कलर भी चेंज हो गया है और यह देखिए ऐसे अच्छी से स्पून इसमें घुज़ा रही है यानि आउले अच्छी से स्ट्रीम हो गए हमारे तो अब हम गैस को बन कर देते हैं और आउलों को थोड़ा से थंडा होके इनको कद्दू कस कर लेंगे इस तरह से आउले को मैंने कद्दू कस कर लिया है बॉयल करके भी हम इसे यूज कर सकते हैं लेकिन बॉयल करने से पानी में उसके सारे विटामिस निकल जाते हैं तो इसलिए आप भी इसी तरह से स्ट्रीम करके इस तरह कद्दू कस कीजेगा अब हम गैस में एक कढ़ाई रखते हैं और उसमें डालेंगे दो बड़े चम्मत गाये का घी घी को अब हम गरम होने देंगे थोड़ा सा गी हमारा गरम हो गया है गैस को सिम कर देंगे और उसमें डालेंगे जो कढ़्डू कस किया है हमने आउला उसको और सिम आज में इसको अच्छे से हम ढोलेंगे अब आउले में भरपूर मातरा में वितामिन C होता है तो इसे किसी ने किसी तरह से हमें खाने में यूज करना चाहिए तो बच्चों को अगर खलाना है तो इस तरह से अगर हम उनके लिए अलग-अलग तरीके से बनाएं तो बच्चे भी सौक से खाते हैं और उनके शरीर में खूब सारा विटामिन सी जाता है सड़ियों में इसलिए सब का पसंदीदा है ये डिस तो आप भी जरूर इसको सड़ियों में बना कर ट्राई कीजिए तो इस तरह से आउले आते हैं तो इस तरह से किसी भी तरह से हम आउलों का प्रयूप कर सकते हैं आउला अच्छी से हमारा भुन गया है अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी सक्कर और इसको भी इसी तरह से आउले में मिक्स कर देते हैं और अच्छी से पिगला लेते हैं सक्कर को अब हम गैस की आँच को मीडियम कर देंगे जिससे हमारे सक्कर जबदी से पिगल जाए इस तरह से सक्कर को हम पिगला लेंगे और अब इसमें डालेंगे हम जो मैंने बनाया है बादाम और अक्रोट का पाउडर एक कटोरी मैंने बादाम लिया और एक कटोरी मैंने अक्रोट लिया और उसको इस तरह से दरदरा सा पाउडर बना लिया तो इस पाउडर को भी इसी में हम एड़ कर देते हैं सबी का माप मैंने कट्वारी से लिया है तो 500 ग्राम मैंने यहां पर आउले दिये थे और एक कट्वारी का माप मैंने इसके सामागरी के लिया है तो यहां पर मैंने एक कट्वारी सक्कर एक कट्वारी बदाम और एक कट्वारी अख्रोट इस तरह से लिया है और इस तरह सबी करऴी कोब हम अच्छी से मिक्स कर देते हैं इसमें इसी में डालेंगे हम थोड़ा सा यानि वनफोर्ट चम्मच काली मिर्ज का पाउडर में और आधा चम्मच सॉठ पाउडर यानि सूखा हुआ अद्रग पाउडर और वनफोर्ट चम्मच हम इलाइची पाउडर और सबी को इसी तरह से फिस से मिक्स कर देंगे इसमें अब इसी में हम डालेंगे एक कटोरी मिल्क पाउडर और इसको भी अब हम सबी के साथ मिक्स कर लेंगे इसी में जो पाउडर है ना मिल्क पाउडर उससे बहुत अच्छा स्वाध आ जाता है इसमें जो आउणले का कटेला पन रहता है तो वह नहीं लगता है इसमें और बच्चे भी बहुत स्वाध से इसको खाते हैं तो इसी तरह सब सभी को हम मिक्स कर लेंगे, आज को थोड़ा से सिम कर लेते हैं, जिसके नीचे लगे ना, और सभी सामागरी को अब हम अच्छी से मिक्स कर लेते हैं, अब हम इसमें एक चम्मच और उपर से घी डालेंगे, जिससे के अच्छी से सभी सामागरी मिक्स हो जाए आपस में, और फिर से सभी को हम एक बार अच्छी से मिक्स कर लेंगे घी के साथ, घी से क्या होता है, सब अच्छी से मिक्स हो जाएंगे, यानि ड्राइफ फूट भी, आवला, सक्कर और मिल्क पावडर, सभी अच्छी से मिक्स हो जाएंगे इसमें, और पांच मिनट हमें फिर से इसे पकाना है, इसी तरह हिलाते भी, देखे, अच्छी तरह से मिक्स हो ग पकाना है विद्धी नीचे नहीं लगना जपते अच्छा नहीं लगेगा। इस तरह छोड़ेगा। देखे, यानि अच्छी से बन गया है अब हमारा, अब हम एक प्लेट लेंगे और इस तरह से उसमें घी लगा लेंगे इस तरह से, अब हम इसमें डालेंगे अपनी बर्फी को, इस तरह से पूरी प्लेट में हम घी लगा लेते हैं इस तरह, और जो बर्फी हमारी डेडी है अ इसको अब हम गरम गरम इस प्लेट में पैला लेंगे इस तरह इस तरह से पहले सभी को डाल लेते हैं पूरा इस तरह इस तरह से प्लेट में हमने इसे डाल दिया है अब इस तरह चम्मच में घी लगाके इसको हम बराबर कर लेते हैं घी इसले लगाना चम्मच में क्योंकि यह नहीं तो चम्मच में चिपकने लगेगा इस तरह इस तरह से अब हम चम्मच में से बराबर कर लेते हैं प्लेट में इस तरह देखे खुसबू बहुत अच्छी आ रही है जब आप बनाएंगे न तो यह खुसबू तो तब ही आपको महसूस होगी और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है और सबसे बड़ी बात है कि यह हेल्दी बहुत है तो इसलिए आप भी जरूर ट्राइ किजिए और ऐसी ही नए नए रेसिपीच के लिए हमारे चैनल से इसी तरह से जुड़े रहे हैं मैं आगे भी नए नए तरीके की रेसिपी आपके लिए लाऊंगी और अपने दोस्तों को भी सेयर किजिए पिस्ता रखे हुए हैं तो उनकों हम चिड़क देंगे जिससे इसका लूप बहुत सुन्दर दिखता है उपर से इस तरह से उपर से चिड़क देंगे आपके पास कोई भी ड्राइफ्रूट हो तो आप डाल सकते हैं अगर नहीं भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है यह त उसे एक घंटे के लिए थंड़ा होने के लिए छोड़ देते हैं एक घंटा हो गया है अब अच्छी से हमारी बरफी सैट हो गई है तो अब हम इसे मन चाहिए सेप में इस तरह से कट कर सकते हैं इस तरह अच्छी से कट भी हो रहा है इस बर्फी को हम मेहने भर तक खा सकते हैं इस तरह से आप अपने पसंदिदा पीसेच कर लीजिए लेजिए हमारी हेल्दी और टेस्टी आउला बर्फी बनकर बिल्कुल रेडी है देखी दिखने में भी बहुत सौफ्ट है इस तरह से और खाने में तो बहुत टेस्टी होने वाली है तो आप भी इसी तरह से आउला बर्फी को घर पर जरूर बनाईए थैंक यू प्रूर बनाईए